So hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप एक जियो का सिम कार्ड यूज़ करते हैं और आपका इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दे रहा है तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको जियो की एक ऐसी apn setting के बारे में बताने वाला हूँ जिसका यूज करने के बाद आप अपने इंटरनेट की स्पीड को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं एंड साथ ही साथ दोस्तों आपके गेमिंग पिंग को भी काफ़ी ज़्यादा लो कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। तो उसके लिए आपको सबसे पहले चले जाना होगा सेटिंग्स में। दोस्तों, सेटिंग्स में जाने के बाद वहाँ पर आपको SIM card and mobile data का एक ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका सिम कार्ड जो भी स्लॉट में होगा उसको सिलेक्ट कर लेना है। Then नीचे आएंगे तो वहाँ पर आपको एक एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे जो भी आपका डिफ़ॉल्ट apn सेट होगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो आपको वहाँ पर प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है एक न्यू apn को क्रिएट करने के लिए। यहाँ से दोस्तों आपको वीडियो को एकदम ध्यान से वॉच करना है, क्योंकि मैं जो भी डिटेल्स आपको बताऊंगा सभी डिटेल्स को same to same fill up करना है, तभी आपके फ़ोन में इंटरनेट स्पीड इंक्रीज हो पाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर नेम में टाइप कर लेना है। यहाँ पे आपको लिखना है जियो, देन स्पेस लगाना है एंड आपको यहाँ पे लिखना है नॉक्स, देन आपको यहाँ पे 4G लिख लेना है। उसके बाद से दोस्तों आ जाना है apn में। apn में आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है HEXA। दोस्तों आपको सेम टू सेम टाइप करना है। देन आपको यहाँ पे लिखना है जियो, देन आपको यहाँ पे लिखना है स्पीड। उसके बाद से नीचे आएंगे प्रॉक्सी को नोट सेट, पोर्ट को भी नोट सेट, यूजर नेम में दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देना है जियो, देन आपको यहाँ पे 4G लिख लेना है। देन आपको नीचे आना है पासवर्ड को नोट सेट, सर्वर में दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे आपको लिखना है four six seven dot nine eight dot zero two three dot six five. उसके बाद से दोस्तों नीचे आएंगे एम एम एस सी को not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी नोट सेट। दोस्तों M C C and M N C आपके में ऑलरेडी सेट होगा तो वही रहने दे। ऑथेंटिकेशन टाइप में यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है पी ए पी और सी एच ए पी को। देन नीचे आएंगे apn टाइप का जो ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर आपको दोस्तों लिखना है डिफ़ॉल्ट, देन आपको कॉमा लगाना है एक्स सी ए पी, देन आपको S U P L and net, ये चार apn टाइप आपको लिख लेना है। उसके बाद से apn प्रोटोकॉल में आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। apn रोमिंग प्रोटोकॉल में भी आपको I P V four slash I P V six को सिलेक्ट करना है। देन नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको बियरर का अगर अनस्पेसिफाइड है तो उसे अनटिक करके आपके फ़ोन में जितने भी बियरर दिए होंगे सभी बियरर को एक एक करके सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों अगर बाई चांस आपके फ़ोन में सभी बियरर का ऑप्शन नहीं आता है तो वहाँ पर आपको सिर्फ एल टी ई को ही सिलेक्ट करना है। उसके बाद से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको एम एन ओ टाइप का एक ऑप्शन दिखेगा, इसको आपको नॉन पर सेलेक्ट करना है। देन इस apn को यहाँ से आपको सेव कर लेना है। apn सेव करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, तो इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके फ़ोन में ये वाला apn एक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों apn एक्टिवेट करने के बाद एक बार आपके फ़ोन को रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए।